नमस्ते दोस्तों, आज मेरे channel A C H S techno में आपका स्वागत करता हूँ। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि आजकल इलेक्ट्रिकल व्हीकल का ट्रेंड मार्केट में बढ़ रहा है और जैसे जैसे इलेक्ट्रिकल व्हीकल रूटीन में आ रहे हैं वैसे वैसे उनकी दुर्घटना ही सामने आ रही है। जैसे कि बहुत सारे लोग इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग करते समय ओवर चार्ज कर देते हैं, उसकी वजह से इलेक्ट्रिकल शॉक, बैटरी एक्सप्लोजन के इंसिडेंट सामने आ रहे हैं।
ये हज़ार्ड कैसे एलिमिनेट करना चाहिए? ये हज़ार्ड एलिमिनेट करने के लिए क्या करें?
क्या आप जानते हैं इससे कैसे बचा जाए? तो मैं आज आपको इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग करते समय होने वाले दुर्घटनाओं से लगने वाले शॉक से बचने के कुछ उपाय बताऊंगा, वो आप ध्यान से सुनिए। इलेक्ट्रिकल चार्जिंग स्टेशन का जो इलेक्ट्रिकल वायरिंग फिटिंग है वो आपको प्रॉपर क्वालिफाइड इलेक्ट्रिशियन की तरफ से करना है।
नया चार्जिंग स्टेशन इंस्टॉल करते समय नए तरीके की वायरिंग होनी चाहिए। टोटल वायरिंग नए तरीके की होनी चाहिए। पुरानी वायरिंग आप लोग इस्तेमाल करेंगे तो उसमें शॉर्ट सर्किट हो सकता है।
प्रॉपर वायरिंग करने के बाद हमें मैन्युफैक्चरिंग का गाइडलाइन चार्जिंग करते समय फॉलो करना चाहिए। इलेक्ट्रिकल व्हीकल का जो चार्जिंग स्टेशन होगा वो नेशनली रिकॉग्नाइज्ड टेस्टिंग एजेंसी से सर्टिफाइड होना चाहिए। इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग करते समय आपको किसी एक्सटेंशन बोर्ड से कनेक्शन नहीं लेना है और मल्टी प्लग एडाप्टर नहीं यूज़ करना है, जहाँ पे शॉर्ट सर्किट होने के मेजर चांसेस होते हैं। चार्जिंग स्टेशन डिवाइस में E L C B, M C B का यूज़ करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर वहाँ पे कोई फॉल्ट होता है तो फॉल्ट होने के बाद equipment automatically turn turn off होना चाहिए, जिससे फायर होने वाला प्रिवेंट हो सकता है। चार्जिंग स्टेशन कंपोनेंट का आप यूज़ नहीं कर रहे हैं तो उसे बच्चों के कांटेक्ट से दूर रखिए, क्योंकि उसमें दुर्घटना हो सकती है। मेरा ये video electrical vehicle charging safety के बारे में अगर आपको पसंद आता है तो मेरे channel A C H S techno को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।